कोरोना वायरस की महामारी जो पूरी दुनिया में छाई हुई है, इस महामारी से बचाव के लिए देश को लॉकडाउन कर दिया गया है। लेकिन ये 21 दिनों का लॉकडाउन गरीबों की जान परान पड़ी है। देश में कुछ ऐसे गरीब परिवार हैं जो दिन भर मजदूरी करते हैं और पूरे दिन के मेहनत के बाद जब उन्हें दिहाड़ी मिलती है, तब वो अपना और अपने परिवार का पेट भरते हैं। इस लॉकडाउन के चलते मजदूरों, गरीबों के सामने मानो मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा हो। लेकिन इस संक्रमण से बचने के लिए सरकार द्वारा जो एडवाइजरी जारी की गई है, उसे भी फॉलो करना बेहद जरूरी है। इसे नकारा नहीं जा सकता, क्योंकि लॉकडाउन ही एक उपाय है देश में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मरीजों की चैन को तोड़ने के लिए। और इसी के मद्देनजर कुछ लोगों की एक साथ एकजुट होकर मुहिम ऐसी कि उनके आसपास कोई भी गरीब भूखा न सोए। दरअसल यही वो चीजें हैं जो भारतीय होने का गर्व महसूस कराती हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मोनू मिश्रा नाम के एक शख्स की, जो कि कानपुर के गीता नगर में रहते हैं और ये रोज गरीबों को खाना खिला रहे हैं। गरीबों की टूटी आस को जोड़कर उनके चेहरे पर मुस्कान ला रहे हैं। जब देश पूरी तरह से लॉकडाउन है, जब लोग अपनी जान बचाने के लिए घरों में कैद हैं, ऐसे सिचुएशन में मोनू मिश्रा अपनी टीम के साथ गरीबों का सहारा बन रहे हैं। मोनू मिश्रा और उनकी पूरी टीम ने जो देश प्रेम और गरीबों के प्रति जो मानवता दिखाई है, वो सच में काबिले तारीफ है। द दस्तक 24 ऐसे दरियादिली और महानुभावों को सलाम करता है और आगे भी ऐसे ही सामाजिक कार्यों को करने की सलाह देता है। शुक्रिया।